प्रूब कर लिया एपिसोड और आपका स्वागत करता हूं मैं जू आप लोगों का दोस्तों विल्सन भाय की यहां आये थे पिछला एपिसोड हमने डिटेल में विल्सन भाय के घर को बताया उनके गारीयां उनके सोफ के बारे में डिस्कस किया और तफिल से उनसे दिल्चस बाते की तो वह एपिसोड नहीं देखा तो जाकर देख सकते आज सिर्फ और सिर्फ आपको बड्स दिखाऊंगा ठीक है तो चले दोस्तों सुरू करते हैं आज का एपिसोड और बहुत सारे एकसाइडिंग बाट्स देखे देखने को मिलेंगे जो लोग पिछले एपिसोड का प्रोमो देख चुके उनको पता होगा क्या देखने को क्या मिलेगा इसलिए मैंने आज प्रोमो आटेच नहीं किया है और दोस्तों ग्राउंड फ्लोर में इन्होंने पार्किंग के अंदर क्वालिटी में बिलीव करते हैं यह संकन्यों जो है वो ब्रीडिंग पेर है नौट फॉर सेल है काफी यलो डॉमिनेंट में है ठीक है तो बहुत ही खूपसूरत अभी गर्मियों में काफी लोगों ने दुस्तों है ब्रीडिंग बोक्स उतार दिये हैं इसलिए इन्हों न करना है काइक का जो है अभी वो सपोर्ट फीडिंग के उपर हैंट फीड पे नहीं है है तो इसके लिए आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं विलसन भाय का नंबर डिस्क्रिप्शन में दिये देता हूं प्लस दोस्तों काकाटू के लिए आफ्रिकन ग्रे के लिए और ब्लू और बच्चे भी हैं जो मैंने पुछले वीडियो में आप लोगों को दिखाए थे जो फस्ट फ्लोर पे पड़े हैं वो जाकर भी आप देख सकते हैं बहुत चोटे-चोटे से थे मैंने पहली बार देखे तो देखना एकसाइटमेंट था अब दोस्तों यह जो सामने आप दे इसके बारे में भी हमने पिछले एपीसोड में विल्सन भाई से बात की थी अब दोस्तों अनीज भाई जो है खेल रहे हैं ग्रीन विंग मकाव इसका प्राइज भी मैं आप लोगों को बताऊंगा वैसे कोई बताता नहीं प्राइज लेकिन विल्सन बाई जो वह बिंदा सिंसान है बिंदा सिंसान आपको केसे पता चलेगा इसके लिए बार बार कहता हूं पिछला एपीसोड देखना पड़ेगा त्री लेक फिफ्टी थाउजन रुपीज इसका प्राइज है ठीक है ए नाइंटीन से इसको अभी तीन टाइम फीडिंग चालू है ठीक है अर डल्ट पैर का प्राइज आठ लाक रुपे के आसपास रहता है अर जैसी कोॉलेट का फीक है जिर सकार्लेट मकाव और प्राइज आप व्रियन को स्कार्लेट मकाव दूसते चॉड़ा लाग के आसपास की पेर आती है ठीक है फोटीन लेक रुपीस driven हर्दीन Christmas 18四 बहुत बड़ा है दो нет दोस्तों बोईलर मुर्गी के जितना बड़ा ह Aug तो चले दोस्थो आगे बढ़ते हैं प्राइज मैं आप लोगों को मिलन दे रहे हैं सीड्स दे रहे हैं गर्मियों में दोस्तों धीसे बड़स को इससे पानी की इनकी कि जो कमी होती है वो पूरी हो जाती है यहां पर कुछ संकनियों रखे हुए है तो एसे ही कुछ इन्होंने स्टार्ट किया है प्लस दोस्तों जिन लोगों ने पिछला एपिसोड नहीं देखा मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा के विल्सन भाई जो है वो इसराइल में जोब लगवाने का काम करते तो किसी को कॉंटेक्ट करना है तो वह कॉंटेक्ट कर सकता है मैं नं बढ़ा दिया हुआ है आप देख सकते केज कितना बढ़ा दिया हुआ है लगबग छे साड़े पांच फीट का लंबा केज है और तीन फीट चोड़ा केज है अब चलिए एकसाइटिंग चीज दिखाता हूं मैं आप लोगों को यह है लोरी केट कौन सी लोरी है यह मुलु मुलुक कन लोरी है और यह दोस्तों इस्पेसियली विल्सन भाई ने बताया के लिए उन्होंने रखी यह नौट फोर सेल है तो जिस किसी को खरीदना है तो वह कॉंटेक्ट के लिए नहीं है लेकिन हां आपको ऐसी चाहिए तो आप उनको कॉंटेक्ट कर सकते हो आपको सा पानी भी जो है वो मिट्टी के बरतन में दिया है इससे क्या रहता है दोस्तों पानी ठंडा बहुत जल्दी हो जाता है और अच्छा भी रहता है यह बर्ड के लिए काफी अच्छा रहता है और जो लोरी हैं दोस्तों हमने काफी वीडियो इसके ऊपर बनाये हैं अलनूर इसको पालना कोई जंजट का काम नहीं है दोस्तों बहुत इजी है इसका वेंटेनेंस अब एक और संकन्योर की उपर पेर है ठीक है अब दोस्तों यहाँ पर जो है एमेजोन सेल के लिए अवेलेबल है एमेजोन का प्राइज में आप लोगों को थोड़ा बताना पसंद करू नहीं ज्यादा लगे कम लगे बोले मैं बता देता हूं और कॉलिटी में काम करते हैं वो ठीक है अब यहाँ पर संकन्योर भी हमने देखे हैं वह भी ठीक है देख सकते हैं यह 12-15,000 रुपे के बीच में काफी रिजनेबल प्राइज है संकन्योर का प्राइज मुझे काफी रिजनेबल लगा 12-15,000 रुपे यह हेंटे में सारे यह वाले सब हेंटे में दोस्तों 12 से लेकर 15,000 रुपे 12-15,000 रुपे ठीक है बाकी पेट गुरू के दर्सकों के लिए थोड़ा सा डिसकाउंट हो जाएगा है उन्होंने कहा है तो आप ट्राइक कर लिजिएगा और अ मकाव से क्योंकि एसा मकाव देखने को बहुत जल्दी नहीं मिलता है चलिए मैं आपको कुछ क्लिप जो है म्यूजिक के साथ पिछले वीडियो की बता देता हूं कि केसे इनके पास काका टू भी है फिर हम आगे की टूर स्टार्ट करते हैं के यहां पर लोरी देख रहे हैं जिसने एक बार ब्रीड कर चुकी अंडये चुकी है और फिर से सीजन में सायद में अच्पर ब्रीड करेगी ठीक है अभी मैं इसके पास जाओंगा इसकी फीमिल के तो मेल जो है वो दोड़ा दोड़ा आ जाएगा देखिए मैं आप लोगों कोई चीज दिखाता हूं देखिए देखना हो आप यह देखा आपने यह छोड़ता नहीं है इस अपनी दीवी को ठीक है तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और यह संकन्योर की पेर और नीचे वाली संकन्योर की पेर सेल के लिए नहीं हम आफ्रिकन ग्रे से सुरू किया था और आफ्रिकन ग्रे पर हम आ चुके हैं आप लोगों को यह बरोड़ा की विजिट अच्छी लगी होगी बहुत सारे बड़े बड़्स मैंने आप लोगों को दिखाए और जानक सब्सक्राइब करिए लाइक करिए और दोस्तों के साथ सेर करना मत बूलिए मिलते का अगले से एक्साइडिंग एपिसोड में तब तक के लिए लेते एक छोटा सा ब्रेक